नमस्कार बच्चों, कैसे हो तुम सब? आशा करती हूँ कि सभी मेरे बच्चे मेधावी की परीक्षा की तैयारी में एकदम तैयार हो गए होंगे। चलिए आज मैं लाई हूँ कक्षा पाँच की मेधावी परीक्षा का भाग बारह। शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। परिवहन के तीनों साधन को हम कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक, एक स्थान से दूसरे स्थान तक सामान और व्यक्ति को ले जाने की प्रक्रिया को हम परिवहन कहते हैं। और परिवहन तीन प्रकार का होता है, स्थल, जल और वायु परिवहन। ठीक है। और सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पहिए का आविष्कार पाँच हजार वर्ष पूर्व सुमेरवासियों ने किया। बैलगाड़ी ये फिल इन द ब्लैंक्स में आता है, चार हजार वर्ष पूर्व भारत में आई थी। सड़क को समतल बनाने वाली मशीन को क्या कहते हैं? रोलर। नंबर पाँच, पहला पालतू जानवर कुत्ता, ये भी फिल्म में आ सकता है। नंबर छः, मोटर कार के आविष्कार से सड़क परिवहन में तीव्र साधनों का युग आ गया। नंबर सात, विश्व की पहली भूमिगत रेल सेवा लंदन में शुरू हुई। कब शुरू हुई? 1863, ये याद कर लेना। अगला है नंबर आठ, जापान की तीव्रगामी ट्रेन, उसका नाम है बुलेट ट्रेन। और आपको पता है हाल ही में भारत में भी बुलेट ट्रेन चलने वाली है और ये अहमदाबाद से मुंबई के बीच चलने के लिए तैयार हो चुकी है। नंबर नौ, डीजल इंजन के आविष्कारक देश का नाम जर्मनी। नंबर टेन, भाप इंजन के आविष्कारक कौन थे? जॉर्ज स्टीफेंसन। देखो जेम्स वॉट ने बताया था भाप में ताकत होती है और उसने जॉर्ज स्टीफेंसन ने उस भाप की ताकत का इस्तेमाल इंजन बनाने में किया जिससे हमारी रेलगाड़ी बनी। नंबर ग्यारह, संसार की तीव्रतम रेलगाड़ी है टीजीवी फ्रांस और इसकी गति है 515 किलोमीटर, ये भी आप याद रख लें। नंबर बारह, सबसे बड़ा रेल मार्ग है ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग और ये रूस के लेनिनग्राद से व्लादिवोस्तोक तक जाता है। नंबर तेरह, जो कि प्रशांत महासागर के तट पर स्थित है। भारत नंबर चौदह, भारत में भूमिगत मेट्रो कहाँ चलती है? कोलकाता और दिल्ली में। नंबर पंद्रह, भारत में पहली रेलगाड़ी, ये आप जरूर याद रख लें, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन मुंबई से थाना चली थी। इसमें चौदह डब्बे थे और चार सौ यात्री। इसमें कुछ भी फिलिप्स में पूछा जा सकता है। नंबर सोलह, पहले इंजन जो थे वो भाप के द्वारा चलते थे, जिसको चलाने के लिए कोयले का प्रयोग किया जाता था और फिर भाप का स्थान किसने ले लिया? डीजल ने। और अब हमारी जो रेलगाड़ियां हैं मोस्टली बिजली से चलती हैं, जैसे हमारी दिल्ली की मेट्रो। नंबर सत्रह, मुंबई में खंभों के ऊपर एक डब्बे वाली रेल चलती है जिसे हम मोनो रेल कहते हैं। मोनो मतलब सिंगल। अठारह, चीन का स्पेन फ्राइट रेल मार्ग कितने किलोमीटर लंबा है? तेरह हजार बावन किलोमीटर लंबा है और ये चीन के युव शहर से स्पेन की राजधानी मैड्रिड तक जाता है, तो ये आप याद रख लें। पहली स्लेज गाड़ी जो थी वो किसके द्वारा खींची गई थी? कुत्तों के द्वारा। नंबर बीस, ग्रैंड ट्रंक रोड 500 वर्ष पहले शेरशाह सूरी के शासनकाल में अफगान से पटना, अफगानिस्तान से पटना तक जाती थी। और अगर मैं इस सड़क की बात करूं तो सड़क से पहले ये एक रास्ता बनाया गया था और वो किसने बनाया था? सम्राट अशोक ने बनाया था। ये शासनकाल में ये राजमार्ग था और ये कितने वर्ष पहले था? ये 2000 वर्ष पहले था और शेरशाह सूरी ने इसे सड़क का फॉर्म दिया था। नंबर 21, 120 इयर्स पहले आधुनिक मोटर कार का आविष्कार हुआ था।
और पता है पहली मोटर कार किसने बनाई थी? कॉलबेंस। नेक्स्ट आता है नंबर ट्वेंटी टू, भारत से अगर अमेरिका जाना हो तो कितने घंटे का समय लगेगा? अट्ठारह घंटे का। ये भी आप याद कर लें। नंबर तेईस, स्लीपिंग कार यानी कि बर्थ कार के आविष्कारक थे अमेरिका के जॉर्ज पुलमैन और इसमें किसका शव लाया गया था? अमेरिका के प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन का। नंबर चौबीस, जल परिवहन जलीय क्षेत्रों जैसे कि समुद्र, नदी, झील से होकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक यात्री या सामान को ले जाना कहलाता है। नंबर पच्चीस, अरब व्यापारी बारह सौ वर्ष पूर्व ढो नामक जहाज से केरल राज्य में पहली बार आए थे। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नंबर ट्वेंटी सिक्स, पाँच सौ वर्ष पूर्व ब्रिटेन में पहला स्थायी जहाज कारखाना बना था। तो ये पूछा जा सकता है कि स्थायी जहाज कारखाना सबसे पहले कौन से देश में बना? ब्रिटेन। अगला, वह कौन सा जहाज है जो पहली यात्रा में ही हिमशैल से टकराकर डूब गया था? वो जहाज था टाइटैनिक। वो कहाँ से कहाँ की यात्रा कर रहा था? वो अमेरिका से इंग्लैंड की यात्रा कर रहा था। विमान वाहक जहाज जो एक बार में पचास विमान ले जा सकता है। नंबर उनतीस, जहाज जो पानी पर तैर सकता है और समुद्र तल तक गोता लगा सकता है उसे पनडुब्बी कहते हैं। पनडुब्बी के अंदर टैंक में पानी भरने से ये भारी हो जाती है, इसलिए डूब जाती है और तल तक पहुंच जाती है। पानी निकाल देने से हवा भरने के कारण ये हल्की होकर पुनः सतह पर आ सकती है। एक सौ पंद्रह साल पहले अमेरिका ने सबसे पहली पनडुब्बी बनाई थी। ये भी इंपॉर्टेंट है, कौन से देश ने बनाई थी। नाभिकीय शक्ति से अब ये संचालित होती है और पानी के भीतर दो वर्ष से ज्यादा समय तक रह सकती है। आप जानते हैं क्या भारतीय पनडुब्बी का क्या नाम है? इसका नाम है I N S Kalvari, Arihant, Arighaat. ये कुछ भारत की पनडुब्बियां हैं, ठीक है। अगला आता है तीस नंबर, पहली नाव जो थी वो लकड़ी का एक बेड़ा थी। मेसोपोटामिया का नया नाम है इराक, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेसोपोटामिया में सबसे पहले क्या इस्तेमाल किया गया था? ये किया गया था जानवरों की फूली हुई खाल से नाव बनाई गई थी। तेल ले जाने वाले जहाज को हम टैंकर कहते हैं। एक जो टैंकर होता है वह एक करोड़ बैरल तेल ले जा सकता है, ये भी आपने याद रखना है। और ये कितना बड़ा होता है? ये पंद्रह टेनिस के मैदान जितना बड़ा होता है। जहाज निर्माण में लोहे का प्रयोग एक सौ सत्तर वर्ष पूर्व शुरू किया गया था। बंदरगाह समुद्र तट का वह स्थान होता है जहां बड़े जहाज आते हैं, रुकते हैं, यात्री और सामान उतारा और चढ़ाया जाता है। नंबर छत्तीस, दुश्मनों के जहाज में छेद करने के लिए जहाज के आगे जो नोक सी बनी होती है उसे हम रैम कहते हैं। पहली नाव पाल का उपयोग किसने किया था? पाल क्या होता है? आपने नाव देखी होगी ऐसे, और ये जो कपड़ा लगाते हैं ताकि जो नाव है हवा से चल सके, उसे हम पाल कहते हैं। और सबसे पहली जो पॉल का इस्तेमाल किया गया था वो किया था मिस्र वासियों ने। मिस्रवासी सरकंडे से बनी नाव का प्रयोग करते थे। अड़तीस नंबर पर है, जहाज को चलाने वाले चप्पू की जगह स्टील का पंखा यानी कि गोदक और प्रोपेलर। प्रोपेलर क्या होता है? आपने जहाज के नीचे देखा होगा, ऐसे कुछ फैन से बने होते हैं, इन्हें हम प्रोपेलर कहते हैं। ये घूमते हैं और जहाज पानी में आगे की ओर बढ़ता है। तो पहले जो थे वो लोहे के थे, बाद में स्टील के प्रोपेलर लगाए गए। नेक्स्ट है, तैरते हुए वायुसेना केंद्रों के रूप में प्रयुक्त जहाज को हम युद्धपोत कहते हैं। अठारह सौ पचहत्तर में लोहे की बजाय स्टील का प्रोपेलर इस्तेमाल किया गया, तो ये भी साल आपने याद रखना है।
अगला है आधुनिक जहाज लाइनर जो होते हैं एक विशाल शहर की तरह होते हैं, जैसे है कि क्वीन एलिजाबेथ टू है। अगला है पहला अंतरिक्ष यान जो था वो स्पुतनिक था, इसे किसने बनाया था? रूस ने बनाया था, 1957 में ये छोड़ा गया था। पहला अंतरिक्ष यात्री जो था वो यूरी गागरिन था, ये भी रूस का था, रशिया का था। पहली अंतरिक्ष महिला जो थी वैलेंटाइना टेरेशनोवा, ये भी रशिया की थी। अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि 21 जुलाई 1969 को नील आर्मस्ट्रांग ने चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति बने थे। पहला अंतरिक्ष स्टेशन ये भी रूस का है, तो आप ये याद रख लो, यान रूस का है, अंतरिक्ष यात्री रूस की थी, पहला अंतरिक्ष महिला भी वही थी और पहला अंतरिक्ष स्टेशन भी रूस का है। इस समय आकाश में दो अंतरिक्ष स्टेशन है, एक नासा के द्वारा है और दूसरा जो है वो चाइना का है। पहला अंतरिक्ष जो प्राणी था वो एक कुत्ता था जिसका नाम था लाइका। तीव्रतम यात्री विमान कॉनकॉर्ड था, ये ब्रिटेन और फ्रांस की मदद से बना। कई बार पूछ सकते हैं कॉनकॉर्ड बनाने में कौन से दो देश थे, और ये 2333 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलता था, क्योंकि एक्सीडेंट बहुत ज्यादा होते हैं, ध्वनि की रफ्तार से तेज चलता था और ये बंद कर दिया गया। 1983 में भारत का पहला उपग्रह जो था इनसेट वन भी अंतरिक्ष में गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के पहले अंतरिक्ष यात्री कौन थे? राकेश शर्मा, जो कि 1984 में रूस के सोयूज टी वन वन के यान के द्वारा अंतरिक्ष में गए थे। ये चांद पर नहीं गए थे, ये अंतरिक्ष में गए थे। कल्पना चावला दो बार अंतरिक्ष में गई थी, ये भी पूछा जा सकता है। 1996 पहली बार और दूसरी बार 2003, जब ये 2 फरवरी को अमेरिकी शटल से वापस आ रही थी तो कोलंबिया में आग लगने के कारण ये अग्नि, ये जो थी अग्नि स्वाहा हो गई थी आकाश में ही। चीन के लोगों ने 3000 वर्ष पूर्व पतंगों का आविष्कार कर लिया था, जिनको पकड़कर लोग उड़ सकते थे, उड़ सकते थे। ठीक है, अब फिफ्टी थ्री नंबर पे है 1797 में फ्रांस में 600 मीटर की ऊंचाई से कूदकर पैराशूट का प्रयोग किया गया था पहली बार। इंजन रहित विमान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इंजन रहित विमान जो होता है इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं ग्लाइडर। 55 नंबर पे है अंतरिक्ष केंद्र एक विशाल उपग्रह की तरह होता है जहां पर पृथ्वी पर लौटे बिना लोग काफी दिनों तक रह सकते हैं। तो अभी मैंने बताया दो अंतरिक्ष स्टेशन है, एक अमेरिका का और एक चाइना का। धरती का प्राकृतिक उपग्रह क्या है? चंद्रमा। ठीक है, विमान को सफलतापूर्वक उड़ाने वाले व्यक्ति जो थे, पहला जो एरोप्लेन बनाया गया वो किसने बनाया था? राइट ब्रदर्स ने। कौन थे? ऑरविल और विल्बर राइट्स। अटलांटिक महासागर को एकल उड़ान से पार करने वाले पहले व्यक्ति का नाम था चार्ल्स लिंडबर्ग और ये अमेरिका के थे। इन्होंने 33 घंटों में उड़ान को पूरा किया था। नेक्स्ट है 59 नंबर पे आधुनिक विमानों में तेज गति से उड़ने में सहायक शक्तिशाली इंजन लगे होते हैं, ये आपने समझ लेना है। विमान जिसमें ऊपर की ओर पंखा लगा होता है ये क्या होता है? ये होते हैं हेलीकॉप्टर। ठीक है, पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जो सूरज की परिक्रमा करता है। ठीक है, और जंबो जेट एक बार में 500 से अधिक व्यक्तियों को ले जा सकता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट आता है कृत्रिम उपग्रह से हमें क्या फायदा होते हैं? इससे टीवी कार्यक्रम के प्रसारण में फायदा होता है, दूरसंचार में मौसम संबंधी जानकारी मिलती है और फोन संचार की सुविधा प्राप्त होती है। तो कोई दो या तीन आप याद कर लेना, ये लिखने आ सकते हैं। भारत द्वारा छोड़े गए कुछ प्राकृतिक सॉरी कुछ कृत्रिम उपग्रह जो है वो है इनसेट वाले, I R N S है, I R S है, एजुसेट है, ये सब आपने याद रख लेने हैं। भारत जो है विश्व का ऐसा पहला देश है जिसने पहले ही प्रयास में मंगलयान की कक्षा में अपना अंतरिक्ष यान उतारा। कब उतारा था? 2013। Very very important. फ्रांस के मॉन्ट गोल्फियर भाइयों ने 300 साल पहले गर्म हवा से आसमान में जुड़ने वाला गुब्बारा बनाया था। और लास्ट है, आजकल पैरासेल में एल्युमिनियम और सिंथेटिक कपड़े का प्रयोग होता है। तो ये हमारे परिवहन के तीनों चैप्टर को कवर करता है। आशा करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से।